दोस्तों, पिछले 30 सालों में चीन की सबसे बुरी दुर्दशा की चर्चा करने के पहले आप स्वयं देख लीजिए, आज सभी ब्रोकरेजेस ने जी इंटरटेनमेंट के टारगेट काट दिए। बिकवाली का संकेत है, शेयर 10% नीचे ट्रेड कर रहा है। जनता जी इंटरटेनमेंट का शेयर लिए लाइन में खड़ी है, कोई खरीदने वाला नहीं है। इस बैकग्राउंड में दोस्तों हम आपको याद दिलाना चाहेंगे कि कल तक, मान्यवर कल तक लोग कह रहे थे कि ये डील हो जाएगी। खास तौर पर कुछ चैनल हैं जो आजकल तेजी की गारंटी देते हैं, वो तो भाई साहब जी इंटरटेनमेंट को ना जाने कब से पंप करते रहते हैं। जबकि दोस्तों हम तो आउटसाइडर हैं, हमें जी के मैनेजमेंट की असलियत पता है। तो जरा आप सोचिए, जो खुद जी बिजनेस चला रहे हैं, क्या उन्हें नहीं पता? क्या इन बड़ी-बड़ी ब्रोकरेजेस को नहीं पता कि मैनेजमेंट की क्वालिटी बेहद खराब है, सेबी की जांच पड़ताल चल रही है, फंड्स का डाइवर्जन किया हुआ है, उसके बावजूद लोग बाग अपेक्षा कर रहे थे जी इंटरटेनमेंट का सफेद हाथी जापानीज सोनी के गले बंध जाएगा। स्वाभाविक है, सोनी ने मना कर दिया। आज जी इंटरटेनमेंट का शेयर धूल चाट रहा है, जबकि दोस्तों पब्लिक का पैसा धुआं धुआं हो गया है। इस घटनाक्रम के माध्यम से हम एक बार फिर आपको हाईलाइट करना चाहते हैं कि मान्यवर भले ही शेयर कितना भी चढ़ने की संभावना हो, कभी भी लो क्वालिटी मैनेजमेंट से समझौता मत कीजिए। हमें मान्यवर मैनेजमेंट की क्वालिटी में खराबी का अगर एक संकेत भी मिल जाए, पहला संकेत भी मिल जाए, तो हम भले ही प्रॉफिट हो रहा हो, भले ही कुछ भी हो जाए, कोई भी रिकमेंडेशन दे, हम बेच कर निकल लेते हैं। अब चीन की जो दुर्दशा हो रही है उसके साथ आप आरबीआई को देख लीजिए, उन्होंने भी भाई साहब खतरे की घंटी बजाई है। भारतीय बैंकों से कहा है कि श्रीमान सुधर जाइए, इतने क्रेडिट कार्ड बांटोगे। अरे आपको पता है रेलवे स्टेशन पर एसबीआई कार्ड्स ने लोगों को पकड़ पकड़ के क्रेडिट कार्ड बांटे हैं। सभी सरकारी बैंकों ने, प्राइवेट बैंकों ने अनाप शनाप पर्सनल लोन बांटे हैं। इस बंदर बांट का परिणाम यह है कि रिटेल पर्सनल लोन जो कभी खतरा नहीं होते थे वो अब दलदल बन चुके हैं। खुद आरबीआई कह रहा है कि भाई साहब रुक जाओ, सिर्फ योग्य व्यक्तियों को पर्सनल लोन बांटिए, नहीं तो बैंकिंग सेक्टर फट जाएगा। इसलिए दोस्तों आज से नहीं, हम 3-4 महीनों से लगातार कह रहे हैं कि बैंकिंग स्टॉक्स को छूना भी नहीं है। बढ़ी हुई ब्याज दरें इनके लिए नुकसानदेह है और यदि वो ब्याज दरें गिरेंगी तो इनकी कमाई तत्काल तत्काल नीचे गिरना चालू हो जाएगी।
इसलिए भले ही कोई कुछ भी कहता रहे कि आईसीआईसीआई बैंक कल का एचडीएफसी बैंक बन जाएगा, आप आरबीआई के द्वारा दिए जा रहे इन नेगेटिव सिग्नल्स पर नजर रखें। हाँ, यदि मान लो भाव गिर जाते हैं बैंकों के, तो हम नीचे पॉजिटिव व्यू देने के लिए अभी से तैयार बैठे हैं। बाद में आप गालियां मत दीजिएगा कि तुम तो जो है अपना व्यू बदल देते हो। श्रीमान, व्यू भाव के अनुसार होता है। अभी भाव बहुत चढ़े हुए हैं, ये पूरा जो नेगेटिव घटनाक्रम है वो भाव में आने दीजिए, गिरने दीजिए भावों को। बैंकिंग स्टॉक्स खरीदे जा सकते हैं, लेकिन गिरावट के बाद। अब दोस्तों, मालदीव के कंधे पर बंदूक रखकर चीन भारत को निशाना बनाना चाह रहा है हिंद महासागर में, लेकिन चीन जो गड्ढा भारत के लिए खोद रहा है खुद उसमें गिर पड़ा है। आप स्वयं देख लीजिए, पिछले 30 सालों में चीन में consumer confidence न्यूनतम स्तर पर है। लोग खर्चा करने से बच रहे हैं, डिस्काउंट की उम्मीद लगाए बैठे हैं। चीन में दाम टूट रहे हैं। दामों का टूटना मतलब इकोनॉमी का और अधिक खस्ता हाल होना। ये 5.2 की अपनी विकास दर बता रहे हैं। मान्यवर, इनके आंकड़ों पर खुद शी जिनपिंग भरोसा नहीं करते, सरेआम मुंह खुला करके झूठ बोलते हैं ये लोग। इसलिए चीन की हालत दिन दूनी रात चौगुनी रफ्तार से बिगड़ती चली जा रही है। और ये बात खुद बीजिंग में बैठे हुए बड़े-बड़े दिग्गज अर्थशास्त्री बोल रहे हैं कि अब स्थिति इतनी विकराल हो गई है कि सुधरने का नाम नहीं ले रही है। ना सिर्फ अर्थव्यवस्था धीमी हो रही है, बल्कि उसको तेज रफ्तार से चलाने वाली जनसंख्या भी सिमट रही है, सिकुड़ रही है। चाइनीज मार्केट का भविष्य अंधकारमय हो रहा है। मतलब चीन से बड़े पैमाने पर निवेश भारत आता रहेगा। हर गिरावट खरीदारी का मौका इसलिए बनी रहेगी। उन मौकों को पकड़ने के लिए इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके आत्मनिर्भर इन्वेस्टर फ्यूचर्स एवं ऑप्शंस कोर्स अभी के अभी ज्वाइन कर लीजिएगा।